अस्सलाम this is your instructor Humayun from TheCodingVault। आज हम स्टूडेंट्स इनपुट और आउटपुट स्ट्रीम को डिस्कस करेंगे। हम प्रीवियस लेक्चर्स में जब भी हमने प्रोग्राम की आउटपुट या इनपुट लेनी हो तो हम सी इन और cout का यूज़ कर रहे थे। सो बेसिकली इनको हम स्टैंडर्ड्स इनपुट और आउटपुट कहते हैं, जो कि हम c++ प्रोग्रामिंग के अंदर यूज़र से इनपुट लेने के लिए सी इन को यूज़ करते हैं और आउटपुट लेने के लिए हम cout को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर एक बेसिक प्रोग्राम के ज़रिए समझते हैं कि सी इन को cout को हम कैसे यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हम एक बेसिक प्रोग्राम लिख लेते हैं, hash include iostream using namespace std and then यहाँ पर हम ये मेन फंक्शन लगाएंगे। स्टूडेंट्स हम स्टैंडर्ड इनपुट और आउटपुट को परफॉर्म करने के लिए एक प्रोग्राम बनाएंगे जो कि टू वैल्यूज़ को ऐड करे। सो बेसिकली हम यहाँ पर इंट वेरिएबल नेम डिक्लेयर करेंगे एंड देन यहाँ पर num1 comma num2। स्टूडेंट्स हमने यूज़र को ये कहना है कि आपने नंबर वन और नंबर टू की वैल्यू एंटर करनी है। सो ये बेसिकली एक आउटपुट है, तो उसके लिए हम cout को यूज़ करेंगे। cout यूज़र को एक स्टेटमेंट प्रिंट करके देगा। और स्टूडेंट्स जब भी हमने स्टैंडर्ड इनपुट या आउटपुट को यूज़ करना हो तो उसके आगे हम एंगुलर ब्रेसेस लगाते हैं। cout के आगे हम लेस देन वाली एंगुलर ब्रेसेस लगाते हैं। सो बेसिकली इनको हम कहते हैं इंसर्शन ऑपरेटर, और उसके बाद हम अपनी स्टेटमेंट लिखते हैं जो हमने प्रिंट करवानी हो। सो बेसिकली ये एक स्ट्रिंग स्टेटमेंट है, तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे इन्वर्टेड कॉमास, और उसके अंदर हम जो भी स्टेटमेंट लिखेंगे वो सेम प्रिंट होगी। यहाँ पर हम यूज़र को ये कहेंगे कि to add the value of num one and num two, enter the value of num one. अब स्टूडेंट्स ये एक स्टेटमेंट प्रिंट होगी आउटपुट में जो कि यूज़र को कहेगी कि दो नंबर num1 और num2 को ऐड करने के लिए आप नंबर वन की वैल्यू एंटर करो। और अब स्टूडेंट्स यूज़र से इनपुट लेनी है तो उनपुट इनपुट के लिए हम एक standard input that is cin को यूज़ करते हैं और उसके आगे हम फिर एंगुलर ब्रेसेस लगाएंगे और ये एंगुलर ब्रेसेस होंगी ग्रेटर देन वाली, इसको हम कहते हैं एक्सटर्शन ऑपरेटर। अब यहाँ पर हम इस वेरिएबल नेम को कॉल करेंगे that is num1 and यहाँ पर सेमी कॉलन लगाएंगे। सेम इसी तरह हम सेम स्टूडेंट्स हम यूज़र को कहेंगे नंबर टू की वैल्यू एंटर करो, तो यहाँ पर फिर हम एक आउटपुट स्टेटमेंट लगाएंगे और उसके बाद एक्सटर्शन ऑपरेटर लगाएंगे एंड देन यहाँ पर स्ट्रिंग लगाई हमने एंड देन यहाँ पर हमने लिखा enter the value of num two and then यहाँ पर सेमी कॉलन लगाया। अब स्टूडेंट्स num2 की हम इनपुट लेंगे that is cin, num2 को कॉल करेंगे। अब अब स्टूडेंट्स हमें एक लॉजिकल आउटपुट चाहिए, मीन्स कि नंबर टू और नंबर वन जो है ऐड हो जाएं। सो बेसिकली ये एक आउटपुट है। सो उसके लिए हम फिर cout यूज़ करेंगे, इंसर्शन ऑपरेटर लगाया। अब हम स्ट्रिंग को यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर हम एक ऑपरेटर अप्लाई करेंगे दैट इज़ अरिथमेटिक ऑपरेटर, और वो होगा प्लस का।
अब नम वन हम राइट करेंगे, यहाँ पर हमने इसी वेरिएबल को कॉल किया और यहाँ पर फिर हम प्लस सिंबल लगाएंगे, that is arithmetic operator of addition, and फिर हम नम टू को कॉल करेंगे। हमने ये भी बताना कि num one plus num two is equal to dash number जो वो एंटर करेगा। तो उसके लिए हम स्टूडेंट्स फिर स्ट्रिंग अप्लाई करेंगे एंड देन यहाँ पर num one plus num two और फिर से हम स्ट्रिंग अप्लाई करेंगे। अब स्टूडेंट्स उसके बाद फिर से इंसर्शन ऑपरेटर लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो नम वन नम टू ऐसे प्रिंट हो जाएगा और उसके बाद इसकी वैल्यू प्रिंट होगी जो हमने यहाँ पर ऑपरेटर लगाया। अब स्टूडेंट्स इसको रन करते हैं हम। स्टूडेंट्स एक और बात कि अगर हमने using name space S T D ना यूज़ किया हो तो फिर ये हमारी आउटपुट नहीं आएगी, क्योंकि एक स्टैंडर्ड इनपुट और आउटपुट है। सो उसके लिए हमें एस टी डी को यूज़ करना पड़ेगा। या तो हम इसको ऐसे यूज़ कर लें या फिर स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर के साथ यूज़ करें। तो जैसे मर्जी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेम स्टेटमेंट प्रिंट हुई है to add the value of num one and num two enter the value of num one. So यहाँ पर हम नम वन की वैल्यू एंटर करेंगे दैट इज़ फाइव। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर ये वाली स्टेटमेंट प्रिंट हुई है that is enter the value of num two. तो यहाँ पर हम नंबर टू एंटर करेंगे दैट इज़ सिक्स। उसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ पर ये वाली स्टेटमेंट प्रिंट होगी, उसके बाद फिर ये वाला ऑपरेटर अप्लाई होगा। सो यहाँ पर इसको हम एंटर करें तो आप देख सकते हैं कि num one num two is equal to eleven print हो गया। सो स्टूडेंट्स यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा कि हम cout और cin को कैसे यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स अगर हमने आउटपुट एक से ज़्यादा रिक्वायर्ड हो, यानी कि जैसे यहाँ पर मैंने टू आउटपुट प्रिंट करवाई थी that is num one plus one, और यहाँ पर फिर हमने ऑपरेटर की आउटपुट ली। सो उसके लिए हम यहाँ पर cout एक दफ़ा लगाएंगे, उसके बाद फिर इंसर्शन ऑपरेटर, तो जितनी हमें आउटपुट चाहिए उस आउटपुट के लिए हम इंसर्शन ऑपरेटर लगाएंगे और फिर वो स्टेटमेंट प्रिंट हो जाएगी। So this is all about our cin and cout। मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में। थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।